नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। Welcome to the small case weekly round up, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे लास्ट वीक के बेस्ट परफॉर्मिंग स्मॉल केसेस और वर्स्ट परफॉर्मिंग स्मॉल केसेस के बारे में। कुछ कुछ जो मैं अपने वॉच लिस्ट में है वो सब पिक किया हूँ, और जो वन मंथ के पीरियड में जो जिसका रिटर्न्स अच्छा आ रहा है उन सब उन सब स्मॉल स्मॉल केसेस को देखेंगे हम लोग डिटेल्स में। अभी चलते हैं हम लोग थोड़ा रिसेंटली रीबैलेंस जो जो स्मॉल केस हुआ है उन सबको देख लेते हैं थोड़ा पहले। टोटल स्मॉल केसेस, हाँ टोटल ही लेंगे, इंक्लूड स्मॉल केसेस भी कर लेते हैं। रिसेंटली रिबैलेंस हुआ, देखिए हाई मोमेंटम हाई ग्रोथ, ये वाला स्मॉल केस रिसेंटली रिबैलेंस हुआ है, थोड़ा देख लेते हैं। मी का नहीं देखे मैं, मी आ, का ज़्यादा ज़्यादा फैन नहीं हूँ, इसका नहीं देखूँगा मैं। बुलिश इंडिया टेक्निकल्स देख लेते हैं, विनियोग इंडिया स्मॉल कैप्स देखते हैं, ट्रेड आइडियाज गुल्लक देखते हैं, स्विंग ट्रेड अपॉर्चुनिटीज नहीं देखेंगे, ग्रीन एनर्जी देखते हैं, कैपिटल माइंड, ओमनी, हाँ ओमनी बुलेट ट्रेन भी रिबैलेंस हुआ है, सही है। आ, फिर ग्रीन पोर्टफोलियो का ये सब नहीं देखेंगे। बीएम टॉप टेन रिबैलेंस हुआ है, भाई साहब बीएम टॉप टेन का तो खराब हालत है एकदम, छः महीने में छः परसेंट रिटर्न्स दिया हुआ है। लिस्टेड वेंचर कैपिटल भी देख लेते हैं, अल्फा ब्लेंड देखेंगे, स्टॉकस्टर मोमेंटम ये, ये तो रिबैलेंस होते ही रहता है, काफ़ी सारा रिबैलेंसिंग होता है। स्मॉल कैप कंपाउंडर्स, तो पहले हाई मोमेंटम हाई ग्रोथ का देख लेते हैं पहले रिबैलेंस टाइमलाइन पे। एक स्टॉक को निकाला है ये लोग, जुलाई एट, एट क्यों दिखा रहा है रिबैलेंस टाइमलाइन, इसका देखते हैं। जुलाई नाइनटीन, उसका गलत दिया हुआ शायद, जुलाई एट का नहीं होगा। जुलाई नाइनटीन को जुलाई बुलिश, बुलिश इंडिया का जो टेक्निकल्स है एक स्टॉक को ऐड किया है यहाँ पर, तो अभी क्या बैठ रहा है? अच्छा स्मॉल कैप का एलोकेशन है, डेट में एलोकेशन बाईस परसेंट रख दिया है, मार्केट का वोलेटिलिटी के लिए देख रहे हैं बाईस परसेंट डेट में लगा दिया है यार ये लोग। तो ये तो रहा इसका। विनियोग इंडिया स्मॉल कैप्स का देखते हैं, लार्ज कैप का फाइव, मिड कैप का फिफ्टीन, स्मॉल कैप का एट्टी परसेंट। टाइमलाइन पे आठ स्टॉक निकाला है, आठ स्टॉक ऐड भी किया है। वाह, ये यही ना, यही प्रॉब्लम है, ज़्यादा रिबैलेंसिंग का चार्जेस यहाँ से जाता है। एक दो स्टॉक निकालो, एक दो को ऐड करो, अपना पूरा कॉन्स्टिट्यूएंट्स अगर चेंज कर लोगे। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी स्टॉक्स है, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी स्टॉक्स में फिफ्टीन को ऐड किया, फोर्टीन को निकाल दिया, दस ऐड किया, मतलब एट्टी नाइन्टी परसेंट स्टॉक्स अगर चेंज ही करते रहोगे तो आपका स्टॉक पिकिंग में भरोसा नहीं है ज़्यादा। तो ऐसा ऐसा टाइप होना नहीं चाहिए। फिर भी ये क्वार्टरली रीबैलेंसिंग है, फिर भी ठीक है। अच्छा ट्रेड आइडियाज गुल्लक का देख लेते हैं अभी। डेली रीबैलेंसिंग, माय गॉड, अच्छा यहाँ पे नो चेंज है, कोई चेंज नहीं हुआ है। स्मॉल कैप का ट्वेंटी सेवन, लार्ज कैप का फिफ्टी सिक्स, मिड कैप का सेवनटीन। ग्रीन एनर्जी का देख लेते हैं। अच्छा यहाँ पर भी डेट इंट्रोड्यूस किया है ये लोग ने, प्लस थ्री माइनस वन, तीन स्टॉक को ऐड किया, एक को निकाला है और डेट में पैसा लगाया है। अच्छा ओमनी बुलेट ट्रेन, इस ये तो मेरे रेडार में है ऑलरेडी, बारह स्टॉक, ये चार स्टॉक ऐड किया है। हाँ पक्का, हाँ देखिए मैं मेरे रेडार पे था, मैं मॉनिटर कर रहा था इसको। आठ स्टॉक था पहले, चार स्टॉक को ऐड किया है। हम्म, क्योंकि मार्केट में वोलेटिलिटी ज़्यादा है, इसलिए अपना डाइवर्सिफिकेशन थोड़ा स्प्रेड कर रहा है अपना स्टॉक्स का। ठीक है, बीएमजी बसंत बसंत महेश्वरी जी क्या किए है देखते हैं। अच्छा एक स्टॉक को निकाला है, एक स्टॉक को ऐड किया है जुलाई एटीन को। तो large cap total 90% large cap है, एक मिड कैप है। हाँ ये तो बनता भी है क्योंकि बीएम टॉप टेन है। तो नौ स्टॉक लार्ज कैप का है, एक स्टॉक मिड कैप का लिया है। वेंचर कैपिटल, ये देखिए फोर्टीन स्टॉक्स है, एक स्टॉक को ऐड किया है, टोटल स्मॉल कैप है। अल्फा ब्लेंड गोल्फी की तरफ से है ये, वीकली रीबैलेंसिंग, नाइन स्टॉक्स है, रीबैलेंसिंग एक स्टॉक को ऐड किया, एक स्टॉक को निकाला है। Ton ten percent, fifteen percent, seventy five percent. Stock star momentum ने क्या किया देखते हैं। जुलाई सिक्सटीन को रिबैलेंस हुआ था इसका, ninety two percent small cap है, एट परसेंट है large cap, plus one minus one. अच्छा ये काफी रिबैलेंसिंग कर रहा है। देखिए रिसेंटली एक ही महीने में जुलाई सेकेंड, जुलाई फिफ्थ, जुलाई इलेवन, जुलाई सिक्सटीन, एक ही महीने में बीस तारीख, बीस तारीख है आज, तो विद इन सिक्सटीन डेज, टू से सिक्सटीन, विद इन फोर्टीन, दो हफ्ते में चार rebalancing, that is very high. ये, ये सब पसंद नहीं, इतना ज्यादा रिबैलेंसिंग क्यों करते हो भाई? नीड बेसिस पे हो, हो रखा है तो कुछ भी करने का मतलब नहीं बनता है। तो बहुत सारा रिबैलेंसिंग चार्जेस निकल जाएगा। स्मॉल कैप कंपाउंडर्स देखते हैं 74 और 26 डेट में। देखिए डेट में काफी स्मॉल, बहुत सारे स्मॉल कैप डेट में लगा रहे हैं पैसा। अ, चार स्टॉक्स को निकाला है। फिर जुलाई में, ये तो मंथली है क्या ये? ना ये क्वार्टरली है। अच्छा ये ट्वेंटी जून क्वार्टरली है, तो जून में फिर जुलाई में कैसे कर, कर रहा है ये लोग? कुछ भी हो रहा है क्या? यहाँ पर क्वार्टरली लिखा हुआ है स्मॉल कैप कंपाउंडर्स, तो जुलाई में, जून में अगर किया था, मार्च अप्रैल मई जून, ठीक है, तो जून में करना बनता है, तो जुलाई में क्यों किया फिर से? ये तो अजब ही चीज है। अपना जो फ्रीक्वेंसी है उसको डाइवर्स, उसको खिलाफ जा रहा है ये लोग। That is not good, that is not good. ठीक है छोड़ दीजिए। अभी हम लोग बात करेंगे थोड़ा मेरे बेस्ट स्मॉल केसेस। ये best small case in terms of returns नहीं है, बेसिकली रिटर्न्स ही है, लेकिन, लेकिन माइनस, मतलब काफी सारे स्मॉल केसेस का नेगेटिव गया है ये हफ्ता।
तो हम लोग देखेंगे कौन कौन सा smallcase down side protection अच्छा दिखाया है, ठीक है। यहाँ पे ब्लू में लिया हूँ जो कि पॉजिटिव दिया है, जो जो smallcase ऐसे हालत में भी पॉजिटिव में है कुछ कुछ। फिर नेगेटिव में है जो जो negative less than minus three percent है। फिर है negative minus three to minus five percent, यहाँ पे है टोटल लिस्ट किया हुआ हूँ मैं। फिर लेगार्ड्स में है फाइव टू नाइन और वर्स्ट परफॉर्मर्स में है जो कि नाइन से ऊपर, मतलब डबल डिजिट और नाइन से ऊपर लूज किया है। तो पहला देखते थे हम हम लोग GVSR smart engineering solution. GVSR का तीन smallcase है यहाँ पर देखिए। तो मैं बता भी रहा था डेली वीडियोस में, जो कि वॉच करता है मेरे वीडियोस, यहाँ पर जीवीएसआर का हर एक smallcase डाउन से प्रोटेक्शन अच्छा दिखा रहा है। तो तीन स्टॉक्स अच्छा ये लोग ईटीएफ लेके रखे हैं। ये देखिए गोल्ड में 45, डेट में फाइव, तो फिफ्टी पर, हाँ तो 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 होएगा ही पचास परसेंट अगर डेट में और गोल्ड में रख, रखेंगे आप लोग तब तो गिरने ही गिरेगा। हाँ तो इसका लेकिन दो साल में देखिए seventy seven percent X R C A G R है फिर भी। हम्म ओवरव्यू में चलते हैं। वन मंथ का देखिए अच्छा परफॉर्मेंस, ये बेसिकली डेट के लिए ही है। ये ये आराम से कब रीबैलेंस किए थे ये लोग, मई के महीने में रीबैलेंस कर चुके थे। तो एक स्टॉक को निकाला था, एक स्टॉक को लाया था। ओके ठीक है। तो नेक्स्ट में चलते हैं जीवीएसआर का बीएफएस, इसका भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इसका भी वैसा ही कुछ कुछ सीन होएगा। डेट में या डेट में या गोल्ड में पैसा लगाया हुआ रहेगा, I am sure of it. हाँ देखिए गोल्ड और डेट फोर्टी फाइव परसेंट, क्या फोर्टी फाइव नहीं fifty five, ninety five percent debt और गोल्ड मिला के नाइन्टी फाइव परसेंट है, और ढाई परसेंट ढाई परसेंट क्या ही मतलब है इसका पता नहीं। एक साल में फिर भी सेवेंटी टू परसेंट रिटर्न दिया हुआ है। और यहाँ पर रीबैलेंसिंग लास्ट किया था जुलाई ट्वेल्थ में। ये, ये लोग ना काफी समझ बूझ के मार्केट वोलेटिलिटी को एंटिसिपेट किया है, ये लोग एंटिसिपेट करके आराम से अपना अपना पैसा डेट और गोल्ड में पार किया किया हुआ रहेगा। तो जिनका भी गोल है कि अपना ये वोलेटिलिटी मार्केट में अपना वेल्थ को स्टेबलाइज करने में करने के लिए, तो ऐसा ऐसा टाइप smallcase आप कंसीडर कर सकते हैं। अच्छा फिर देखते हैं ये वाले का अल्फा ब्लेंड मार्केट लीडर्स, ये तो जीरो, देखिए ये पहला तीन वन पॉइंट नाइन वन और वन दिया हुआ है, और अल्फा मार्केट जीरो पॉइंट वन जीरो, ठीक है। ये एक अच्छा smallcase है, देखते हैं इसका क्या सीन है। Alpha blend nine stocks weekly rebalancing, ये रहा, ये रहा perfect example. Large cap ten, mid cap fifteen, small cap seventy five. यहाँ पर ना कोई डेट है ना कोई गोल्ड है, अपना इक्विटीज के बलबूते पे, अपना स्टॉक पिकिंग के बलबूते पे इसने पॉजिटिव दिया हुआ है। देखिए फर्म डेट। अच्छा मैं आपको बताना भूल गया, ये डेटा है जुलाई ट्वेल्थ से जुलाई नाइनटीन तक, ठीक है। तो डेटा है जुलाई ट्वेल्थ से नाइनटीन तक, मतलब ट्वेल्थ है यहाँ पर देखिए लास्ट वीक से, मतलब लास्ट वीक फ्राइडे से दिस वीक फ्राइडे तक यहाँ का इसका डेट डेटा लिया हुआ हूँ। तो ट्वेल्थ से मैं कंसीडर करूँ, यहाँ पे देखिए ट्वेल्थ एक सौ आठ, एक सौ आठ पॉइंट कितना था, एक सौ, hundred eight point three five से hundred eight point five zero, तो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। तो अकेला एक ही smallcase है जो कि इक्विटी के बलबूते पे इसने पॉजिटिव रिटर्न्स दिया हुआ है। Okay, four thousand nine sixty five, that is very good, कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत है इसमें, एटलीस्ट मेरा दिक्कत है वीकली रिबैलेंसिंग, जो कि मुझे पसंद नहीं है एकदम भी। प्लस वन वीकली एकदम भी अच्छा नहीं है यार वीकली रिबैलेंसिंग, जो भी हो पॉजिटिव तो दिया है। अच्छा देखते हैं गुल्लक गियर सरप्राइजिंगली का, काफी दिनों बाद एंट्री मारा है गुल्लक गियर ने। नेगेटिव वन, वन परसेंट, मतलब डाउन साइड प्रोटेक्शन काफी अच्छा दिखा। अपना स्टेवन जो कि लार्ज कैप smallcase है, इससे, इसका भी वन परसेंट है। इनोवेटिव ग्रोथ लीडर्स, ये भी शायद गोल्फी के तरफ से ही है। Naked trader free smallcase है, वन पॉइंट नाइन परसेंट बस नी, नीचे गिरा। विनियोग इंडिया वैल्यू, ये मैं हमेशा बात करते रहता हूँ इसके बारे में, वन पॉइंट नाइन परसेंट। तेजी मल्टी मल्टीप्लाई two point nine percent. Mira small cap focus portfolio two point nine percent नीचे गया है बस। H two multi cap strategy, ये एच टू वेल्थ बिल्डर्स नहीं है, मल्टी कैप स्ट्रेटेजी ये एच टू का दूसरा smallcase है ये। फिर सी सी डब्ल्यू ए का देखिए, सी डब्ल्यू का इंफ्रा है, सी डब्ल्यू का एवरेस्ट है, सी डब्ल्यू का मेल्ट है, वैल्यू डील्स टू पॉइंट नाइन। तो काफी काफी अच्छा अच्छा smallcase है यहाँ पर। नीचे चलते हैं मिडिल में, जो कि तीन से पांच परसेंट तक गिरा है। तेजी मंडी मंडी flagship three point eight, small cap compounder three point eight, right small cap three point eight, wealth builder H two wealth builder, यहाँ पे बात कर रहा था एच टू का, H two wealth builder three point eight percent, venture capital three point eight percent, S R green energy three point eight, ठीक है। ओमनी मिड कैप, ओमनी का सारे देखिए मैक्सिमम ओमनी का थ्री पॉइंट एट परसेंट है। Alpha prime, quiver, green energy अब यहाँ पे आ गया four point eight percent. Stock star momentum जो कि काफी एक अच्छा smallcase है, लेकिन इतना रीबैलेंसिंग के चक्कर में आ, मुझे अभी अभी उतना अच्छा नहीं लग रहा है, बहुत ज्यादा रीबैलेंसिंग कर रहा है ये लोग। जी आई मिड कैप, ये भी काफी अच्छा एक मिड कैप smallcase है, फोर पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। और क्या मिस कर रहा हूँ, ऊपर चलते हैं लैगार्ड्स में देखते थे। ओमनी स्मॉल कैप सुपर ट्रॉन्स जो कि है ही। अच्छा मैं मेरा super multipliers किधर गया, super multipliers नीचे है क्या? हाँ यहाँ पर है, सॉरी। ये देखिए मेरा super multipliers five point seven percent नीचे गया, लैगार्ड्स में आ रहा है। ओमनी पावर है, G I next fifty large cap है, ओमनी भारत डिफेंस है, जी आई फ्लेक्सी सुपर कैप है, जी आई मल्टी कैप है। और लास्ट में बात करते हैं M I, M I conveying drivers के फोर, ये अपडेटेड नहीं है, सॉरी एक सेकेंड, ये अपडेट क्यों नहीं हुआ है? एट पॉइंट सिक्स परसेंट था, यहाँ पर होगा इसका नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, इसका होगा minus nine point five percent.
हाँ तो इस, इन सब का भी 9.5 ही है। smartvalues defense का है माइनस इलेवन पॉइंट फोर। ये देखिए मेरा वाला जो smallcase है माइनस इलेवन पॉइंट फोर परसेंट पे आ चुका है भाई साहब। और सर्किट ब्रेकर लास्ट वीक का ये टॉप पे था, ठीक है, ग्रे ब्लू में आ रहा था कि 35% के ज़्यादा ऊपर गया था एक, ए, दो, दो हफ्ते में। आज का देखिए सर्किट ब्रेकर का क्या हाल है, सबसे नीचे minus twelve point four, minus twelve point four percent. इसको मैं यहाँ पे चलता है माइनस ट्वेल्व पॉइंट फोर, बाकी तीन का minus nine point five, nine point five और नाइन पॉइंट फाइव, तीनों का नाइन पॉइंट फाइव परसेंट है। तो सर्किट ब्रेकर्स का हम लोग देखेंगे थोड़ा डिटेल्स में, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है सर्किट ब्रेकर्स का। वॉच लिस्ट में डायरेक्टली चलता है, यहाँ पे देखिए वन मंथ का देखिए काफ़ी अच्छा राइज दिया था दो दिन में, हंड्रेड थ्री से, नाइन्टी एट से गया था टोटल वन थर्टी थ्री, ठीक है, थर्टी फाइव परसेंट का राइज दिया था दो दिन में। और यहाँ से देखिए जुलाई ट्वेल्व से नीचे गिर के 133 से अभी, अभी 120 पे आ रहा है। कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली सबसे अच्छा यही परफॉर्म कर रहा है अभी लास्ट वन मंथ का अगर कंसीडर करो तो 20% रिटर्न्स अभी भी दे रहा है, लेकिन हम लोग कंसीडर कर रहे हैं फ्रॉम जुलाई ट्वेल्थ से एक हफ्ते का बस, लेकिन एक, एक हफ्ते में सबसे ज्यादा यही गिरा है 12.4%। और यहाँ पे देख, देख रहा हूँ कि बाकी का तुलना में देखिए सेवन ट्वेंटी ये 22% दिया हुआ है स्मॉल कैप और इसका 78% वन ईयर में देखिए एकदम स्मॉल कैप को बीट ही, मतलब border line neck to neck चल, चल रहा था, ठीक है, मतलब किसी तरीके से स्मॉल कैप बेंचमार्क को बीट कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली जो लास्ट, जो लास्ट वीक का, लास्ट वीक के पहले या लास्ट वीक का जो दो सेशन हुआ था लास्ट टू लास्ट वीक, उसमें से जो 35% इंक्रीज हुआ है उसके बलबूते पे इसने काफी अच्छा रिटर्न्स दिया है। लेकिन ये ऐसा type graph this is not recommended at all when you are picking a smallcase, के कोई पता नहीं है कि मतलब एक कंसिस्टेंट बेसिस पे बीट करना चाहिए अपने बेंचमार्क को। ऐसा नहीं है कि नीचे लैगार्ड्स में बैठा रहा हूँ मैं, अचानक एक दिन आए तो मेरे ऊपर चला जाए। This is not not a right kind of way. Two years का भी देखिए क्या हालत है, दो साल तक कोई बंदा अगर यहाँ पे पैसा लगाएगा 2022 में जु-, जुलाई को, तो उसको तो यहाँ तक एटलीस्ट दो साल में जु-, जुलाई फोर्थ तक उसको तो बेंचमार्क से नीचे रिटर्न आ रहा है। तो एक equity small cap, mutual fund में ना पैसा लगा दे तो कब, कब जाके, अ, उठेगा अभी इसका, उतना वेट करते करते तो काफी दिक्कत वाली चीज है ये। I am not recommend this at all. अच्छा, तो और क्या बात करेंगे हम लोग, और बात करते हैं सोमनी स्मॉल का सुपर ट्रांस के बारे में थोड़ा देख लेते हैं।
ओमनी देखिए सारे कुछ तो डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, इतना सारे smallcase है। मैं यहाँ से एक बात किया सर्किट ब्रेकर्स, यहाँ पे यहाँ से एक, एक बात कर रहा हूँ, एक पे एनालिसिस कर रहा हूँ ओमनी स्मॉल कैप, और यहाँ से हम लोग भी एच टू पे बात करेंगे, एच टू वेल्थ बिल्डर्स पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वन मंथ का, अच्छा इसका देखते हैं रीबैलेंसिंग कब हुआ था, लास्ट रीबैलेंसिंग मई ट्वेंटी थर्ड को हुआ था। कोई यही बेस्ट लगता है मुझे ओमनी का बेस्ट है कि क्वार्टरली रीबैलेंसिंग, और ऐसा नहीं है कि अगर रीबैलेंसिंग डेट भी आ, आ जाए तो ऐसा नहीं, मैंडेटरी नहीं है इन लोगों का कि चेंज करना ही है, अगर नहीं ज़रूरत नहीं है तो नहीं चेंज करें। काफ़ी बेहतरीन एक स्मॉल कैप फाइनेंस कंपनी है ये। स्मॉल कैप में सिक्सटी सिक्स, मिड कैप में ट्वेंटी, लार्ज कैप में ट्वेल्व। रेशियोज भी देखिए ठीक ठाक है compare to equity small cap, P ratio कम है, पी रेशियो भी कम है, that is very good. Overview में चलता है यहाँ पर, ये देखिए ट्वेल्व, ट्वेल्व जुलाई से वन हंड्रेड सिक्सटीन से वन हंड्रेड टेन तक आया है। सिक्स मंथ से, सिक्स मंथ्स का बॉर्डर, बॉर्डर लाइन केस था यहाँ तक जून तक, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दो तीन सेशन से बीट किया हुआ है, लेकिन जून से लगातार एक महीने से बीट कर रहा है। वन ईयर का देखिए आराम से बीट कर रहा है। थ्री इयर्स का देखिए स्टार्टिंग से जुलाई ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस तक, तो एक साल तक इसका बॉर्डर लाइन केस था स्मॉल कैप के साथ, उसके बाद आराम से बीट कर रहा है। तो इसका कॉस्ट एंड रिटर्न्स थोड़ा देख लेंगे हम लोग। आ, अगर खुले तो खुल जा सेम सेम। अच्छा यहाँ पर अगर एक लाख रुपए लगाते हैं आप लोग, एक साल का देखते हैं यार, तीन साल का नहीं पता लगेगा। एक साल में एक लाख रुपए लगाते हैं, सात हजार रुपए इनका सब्सक्रिप्शन फीस है। ट्रांजेक्शन charges देखिए only seven eighty five, that is the best part of any Omni small case. Transaction charges आपको, आपके, आपका कोई हेडेक नहीं रहेगा कि मुझे बैंक अकाउंट में इतना पैसा रखना है, कभी भी रीबैलेंसिंग आ जाए, आज रीबैलेंसिंग किया चलो दस हजार का आज रीबैलेंसिंग किया, फिर से पाँच दिन बाद और एक रीबैलेंसिंग आ गया, फिर से दस हजार रुपये दो, नेक्स्ट महीने और एक रीबैलेंसिंग। ये रीबैलेंसिंग का चक्कर में दिमाग खराब हो जाता है पूरा। तो ये लोग का अच्छा है कि बहुत ही कम रीबैलेंसिंग है क्वार्टरली, और वैसे भी नहीं है कि क्वार्टरली होएगा तो करना ही है, मैंडेटरी नहीं है। तो रिटर्न्स देखिए one twenty eight percent returns, ठीक है, वन लाख सेवन लगा के two lakh forty seven thousand आपका कॉर्पस बन जाता है, वन लाख थर्टी नाइन का रिटर्न्स है। तो ऐसा करके आपको एनालिसिस करना है थोड़ा, डायरेक्टली रिटर्न्स के पीछे मत, मत भागिए, रिटर्न्स देखिए, रीबैलेंसिंग फ्रीक्वेंसी देखिए, देखिए ये वाला स्क्रीन काफी इंपॉर्टेंट है, कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न्स, यहाँ पे आके ट्रांजैक्शन charges देखिए। अच्छा यहाँ पे कौन सा करेंगे हम लोग, देखते हैं एसआर ग्रीन एनर्जी करते हैं या फिर अल्फा प्राइम। अल्फा प्राइम को देखते हैं। अल्फा प्राइम में काफी एक बेहतरीन पॉपुलर smallcase है अल्फा प्राइम।
वीकली, अरे यार ये वीकली रिबैलेंसिंग क्यों रखते हैं ये लोग, भाग नहीं करेंगे वीकली। एस आर ग्रीन एनर्जी करते हैं या फिर एच टू करते हैं, एच टू में पहले बोला था, sorry H two well builders करते हैं, एच टू वेल बिल्डर्स यहाँ पे देखिए 4700 सिक्स मंथ्स के लिए है, 11 stocks need basis, timeline July third, June 19, April मई में नहीं किया, जून में किया, जुलाई में किया, बस एक या दो stock, that is very good, that is very good, कोई आराम से कर सकता है। स्मॉल कैप 90, mid cap 9, very good. Financial ratio देखिए, स्मॉल कैप काफ़ी बेहतरीन है, पी रेशियो तो ठीक ठाक है, पीवी रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा है। और यहाँ पे चलते हैं एक महीने का देखते हैं, एक महीने में काफ़ी वोलेटिलिटी चल रहा है, बाप रे बाप, जैसे लड़-, लड़कियों का बाल नहीं रहता है ऐसे ऐसा टाइप लग रहा है। अच्छा जो भी हो, छः महीने का देखते हैं, ठीक ठाक बीट कर रहा है, एक साल का भी दैट्स गुड। वन यहाँ पे 160, यहाँ पे 223, छः महीने में 122, 138, वन मंथ में तो छोड़ ही दीजिए, वोलेटिलिटी इतना ज़्यादा है इसका। अच्छा कॉस्ट एडजस्टेड रिटर्न्स थोड़ा देख लेते हैं अभी, यहाँ पे एक साल में चलते हैं, 1 लाख लगा के 9000 का सब्सक्रिप्शन फीस है, ट्रांजैक्शन चार्जेस ज़्यादा नहीं है, 2000। ऑब्वियसली ओमनी साइन, ओमनी से ज़्यादा है, ऑब्वियसली ओमनी को कोई, कोई, कोई प-, पक-, पकड़ भी नहीं पाएगा ट्रांजैक्शन चार्जेस के लिए, बट ओमनी से ज़्यादा है 2087, बट फिर भी मैनेजेबल है फॉर 1 ईयर, ठीक है। 1,11,000 लगा के, अ, आपका 98% रिटर्न्स बन रहा है, 2,20,000 का टोटल कॉर्पस बैठ रहा है। तो यही कुछ था आज का डिस्कशन किए हुए। आपको बताइए कै-, कैसा लग रहा है, अम, smallcase वीकली Roundup का वीडियोस, और कुछ चाहते हैं, अ, मैं डिस्कस करूँ इस पर पर्टिकुलरली कोई स्मॉल केसेस वगैरह, तो बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा केटर करने के लिए। Thank you so much for watching, have a very good day.